हेलो एवरीवन, जय हिंद। My name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel Target with Alok. TET की बात करेंगे तो टेट में सबसे पहले मैं आप लोगों को इंग्लिश को लेकर के सिलेबस डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। तो इंग्लिश का सिलेबस बहुत ज्यादा टफ नहीं है, बहुत इजी सिलेबस है। इंग्लिश लैंग्वेज इसमें पूछी जाती है और उसमें भी बहुत सारा पार्ट ऐसा होता है जो आप अपनी जो प्रीवियस स्टडीज है उनके अकॉर्डिंग कर लेते हैं, जैसे कि कंप्रिहेंशन वगैरह का पार्ट होता है तो आप अपनी प्रीवियस स्टडी से ही कर लेते हैं। टेट के कई सारे बैचेस हमने बहुत सक्सेसफुली रन किए हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स हमसे जुड़े और बहुत सारे स्टूडेंट्स को सक्सेस मिली। तो इस बार भी बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ और बहुत सारी उम्मीदों के साथ हम लोग ये बैच स्टार्ट कर रहे हैं एंड ऑब्वियसली इस बार भी अच्छा ही करेंगे क्योंकि हर बार कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा हम एफर्ट करते ही करते हैं। अभी मैं सिलेबस डिस्कस करूंगा सिंपल लैंग्वेज में कि हमको इंग्लिश में क्या-क्या पढ़ना चाहिए जिससे कि टेट का पेपर आसान हो जाए, ठीक है। तो टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट है, इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर के कोई पर्टिकुलर सिलेबस अगर आपसे कहे कि ये सिलेबस है तो आप ये समझ लीजिएगा कि वो पर्टिकुलर लिमिटेड सिलेबस नहीं है। आपको ग्रामर को लेकर सब कुछ पढ़ना है, लेकिन हाँ बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं वो बहुत ज्यादा डेप्थ में जा करके पढ़ना, बहुत सारे टॉपिक्स बहुत डेप्थ में जा करके नहीं पढ़ने हैं। तो क्या है वो टॉपिक्स जिनको आपको कवर करना चाहिए, चलिए हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले आपका जो टॉपिक आता है जो आपको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए वो है parts of speech. Parts of speech आपने पढ़ा भी होगा, इसमें मैं आपको बता दूं कि आप नाइन पार्ट्स ऑफ स्पीच जो पढ़ते हैं, नाइन पार्ट्स ऑफ स्पीच में कौन-कौन होता है अभी जनरली सिर्फ बता रहा हूं, ठीक है, पढ़ा नहीं रहा हूं, सिर्फ आप समझ जाइए क्या-क्या आपको डिटेल में अच्छे से पढ़ना है। नाउन है, प्रोनाउन है, ठीक है, एडजेक्टिव है, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, conjunction, interjection और प्रेपोजिशन। लास्ट बचा है इसके बाद आर्टिकल, ठीक। तो ये आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, ठीक है। अब ये जो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं इनको आपको एकदम डेप्थ में पढ़ना है। डेप्थ में पढ़ने का सेंस क्या है कि आपको पैसेज के अंदर पहचानना भी आना चाहिए कि कौन सा वर्ड किस पार्ट ऑफ स्पीच की कैटेगरी में आता है। आपको यह भी पता होना चाहिए कि इनके यूजेस क्या हैं। आपको यह भी पता होना चाहिए, जैसे नाउन पढ़ रहे हैं तो आपको मस्कुलिन फेमिनिन जेंडर भी पता होना चाहिए। आपको इसका सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पॉजेसिव केस भी पता होना चाहिए, आपको सिंगुलर प्लूरल भी पता होना चाहिए, काउंटेबल अनकाउंटेबल भी पता होना चाहिए। तो ये सारी चीजें आपको पढ़ना ही पढ़ना है डेप्थ में, ठीक है। हाँ, हम उस लेवल की डेप्थ में नहीं जाएँगे जिस लेवल पर एसएससी या बैंक के एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। टेट का जो लेवल है उसी लेवल पर पढ़ेंगे, लेकिन हमें ओवरऑल पढ़ना है। इसी तरह से प्रोनाउन में पूरा कवर करना है, adjective, verb, adverb, conjunction, interjection, preposition, article. और जब आप ये सब कुछ पढ़ रहे होंगे तो इसी पार्ट ऑफ स्पीच को पढ़ने के साथ साथ आपका एक और पार्ट तैयार होगा जो होता तो अलग से है, लेकिन आपका यहां पर तैयार होना शुरू हो जाएगा, दैट इज स्पेलिंग पिटफॉल, ठीक है। हाँ, तो स्पेलिंग में आपको दोनों तरह से पूछा जा सकता है भाई। आपको ऐसे भी क्वेश्चन दिया जा सकता है कि तीन ऑप्शंस में उन्होंने करेक्ट स्पेलिंग्स दिया और एक ऑप्शन में रॉन्ग स्पेलिंग दिया और आपको वो रॉन्ग वाला सेलेक्ट करना है। या ऐसे भी पूछ सकते हैं कि तीन ऑप्शन में आपको, अ, रॉन्ग स्पेलिंग दिया, एक ऑप्शन करेक्ट स्पेलिंग का है तो वो चूज करना है, तो वाइस वर्सा हो सकता है, ठीक है। तो ये स्पेलिंग भी आपका पार्ट ऑफ स्पीच में ही तैयार होना शुरू हो जाएगा, ठीक। तो पार्ट ऑफ स्पीच में इतनी सारी चीजें आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और आप ये समझ लीजिए, अगर आपने इसको एक थरो स्टडीज की नहीं किया है तो आपने ग्रामर का मान करके चलिए कि, अ, फिफ्टी परसेंट पार्ट छोड़ दिया है, आपने उसमें फिफ्टी परसेंट चीजें नहीं पढ़ रखी हैं और इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं जो कि आप नहीं कर पाओगे। तो इसको हमें पढ़ना है, पहली चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज हमें क्या पढ़ना है, दूसरी चीज हमें पढ़ना है सेंटेंसेस। हालांकि मैं स्पेलिंग को भी सेकेंड थिंग बता सकता था, लेकिन मैं आपको सिलेबस को शॉर्ट में करके डिस्कस कर रहा हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बीस चीजें आपको पढ़ना है, मैं आपको बता रहा हूं कि आप जो पढ़ते जाओगे उस पर ये ये कवर होता जाएगा, तो आपको अलग से इस, अ, इस टॉपिक को उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर बात हम कर रहे हैं सेकेंड सेंटेंस की। सेंटेंस की जब हम बात करते हैं तो सेंटेंसेस में आपका दो चीजें होती हैं। एक तो सेंटेंसेस आपको जानना है कि क्या है, ठीक है, वो, अ, कौन-कौन से सेंटेंसेस होते हैं, काइंड्स क्या होती हैं उनकी, ये सब जानना है, यानी उनकी इंफॉर्मेशन लेना है। दूसरी चीज आपको सेंटेंसेस में जानना है उनके फॉर्मेशन, यानी कौन से सेंटेंसेस किस तरह से बनते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप सिंपल सेंटेंस बता रहे हैं, असर्टिव बना रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, आप subject plus verb plus object का एक सिंपल रूल लेंगे। लेकिन अगर आप, अ, वहां पर, अ, सिंपल नहीं बना रहे हैं, आप एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बना रहे हैं, ठीक है, और एक्सक्लेमेटरी में व्हाट वाला बना रहे हैं, जैसे व्हाट अ नाइस डे, तो यहां पर आपका व्हाट आ गया, आ आ गया, फिर वर्ब का कहीं अता पता नहीं है, नाइस एडजेक्टिव आ गया और डे नाउन आ गया, तो आपको इसका फॉर्मेशन जानना होगा कि कैसे हो रहा है, राइट। इसी तरह से ऑप्टेटिव सेंटेंसेस बना रहे हैं तो वहां पर मे का यूज हो रहा है या if oh that would that का यूज हो रहा है, तो आपको ये सारे फॉर्मेशन सीखने पड़ेंगे। तो हमें पता होना चाहिए, जब मैं पढ़ाऊंगा डेप्थ में, अभी तो नॉर्मली बता दे रहा हूं कि फाइव सेंटेंसेस होते हैं, फाइव काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस होते हैं। इन फाइव, फाइव, फाइव काइंड्स को हमें बहुत अच्छे से थरो स्टडी इनकी करना है, ठीक है। तो फाइव काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस जब आप पढ़ेंगे और उनके फॉर्मेशन पढ़ेंगे, प्रैक्टिकल अप्रोच करेंगे, तो यहाँ पर ग्रामर का बहुत सारा पार्ट अपने आप कवर होता जाएगा। क्यों होता जाएगा कि जब मैं सेंटेंसेस पढ़ाऊँगा, देखिए मेरी एक हैबिट है, मैं दूसरे, अ, जो टीचर्स हैं अवेलेबल ऑन यूट्यूब और समवेयर इन क्लासरूम्स, तो उनसे एक काम मैं अलग करता हूं, वो ये करता हूं कि they don't want to teach translations, और मैं थोड़ा सा ट्रांसलेशन जरूर सिखाता हूं। क्यों सिखाता हूं, उसका रीजन है। मेरा मानना यह है कि अगर सेंटेंसेस के फॉर्मेशन पर प्रैक्टिकल अप्रोच कराना है किसी का, यानी कि वो उस चीज को प्रैक्टिकल यूज कर सकें, उसको, अ, अपनी डेली लाइफ में ला सकें, तो उसका बेस्ट वे ट्रांसलेशंस है। क्यों? क्योंकि अभी टेट के एग्जाम देने जितने स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उसमें से मेरा मानना यह है कि ज्यादातर लोग हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स होंगे, और जो इंग्लिश मीडियम भी होंगे उनको भी लेकर के मैं जानता हूँ कि ग्रामर का जो कह लीजिए बेस होता है, फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस होता है, उन्होंने प्रैक्टिकल तो यूज कर रखा है, लेकिन अगर उनसे टेंस आप पूछने लगिए तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, या आप उनसे फॉर्मेशन में, आ, कुछ फॉर्मेशन गलत करने लगिए तो वो देखिए वो उसका, उसको करेक्ट पकड़ नहीं पाएँगे। तो ये चीजें जो हैं इनको खत्म करने के लिए हमें ट्रांसलेशंस कुछ दिन, पूरी क्लास नहीं ऑब्वियसली कुछ दिन प्रैक्टिस करना होता है, जिससे कि हम सेंटेंस को प्रैक्टिकली समझ सकें और यूज कर सकें। तो ये एक चीज मैं आपको जब कराऊँगा तो इसमें आप सेंटेंस के काइंड्स तो सीख ही रहे होंगे, फॉर्मेशन तो सीख ही रहे होंगे, साथ ही साथ बहुत सारे माइनर ग्रामर पॉइंट्स भी समझ रहे होंगे, ठीक है। माइनर ग्रामर पॉइंट्स यानी जिनको अलग से एक एक पॉइंट बताना पॉसिबल नहीं होता टीचर के लिए कि वो एक एक पॉइंट बताते जाएँ, है ना। अब जैसे नाउन पढ़ा रहे हैं तो नाउन में हम क्या बता लेंगे, नाउन में हम आपको बताएँगे भाई कि नाउन ये चीज होती है, इसके इतने काइंड्स होते हैं, और काउंटेबल अनकाउंटेबल ऐसा होता है, सिंगुलर प्लूरल ऐसा होता है, मस्कुलिन फेमिनिन जेंडर आपको याद करना है। तो ये सारी चीजें हमने बता दिया मोटी मोटी। लेकिन अब उसके अंदर अगर कोई डेप्थ में बात है, कोई ऐसी बात है जो हर एक पॉइंट डिस्कस नहीं हम कर पाए, इतना लॉन्ग क्लास नहीं चल सकता, तो वो यहाँ पर कवर हो जाता है, ठीक है। वो सारी चीजें यहाँ पर कवर हो जाती हैं। मान लीजिए पढ़ाते पढ़ाते बीच में बात आ गई कि आयरन, ठीक है, तो अब आयरन आपने देखा तो आपने यहाँ पर रखा था आयरन अनकाउंटेबल नाउन है, फिर यहाँ पर आ गया आयरन, मान लीजिए आयरन्स वर ऑन सेल ऐसा आ गया, तो आपको यहाँ पर ध्यान दिलाया कि भाई ये जो आयरन है ये यहाँ पर हम स्त्री, स्त्री के लिए कह रहे हैं जो कपड़े पर किया जाता है, तो उस सेंस में ये आपका काउंटेबल नाउन है, ये लोहा के सेंस में नहीं आ रहा है। तो ये चीज यहाँ मेंशन कर दी गई, यहाँ मान लीजिए छूट गई होगी, यहाँ मेंशन कर दी गई, तो वो माइंड में सेट हो जाती है। ऐसे कितने माइनर ग्रामर पॉइंट्स हैं जो आपको यहाँ पर आएगा, ठीक।
इसके अलावा जब आप ट्रांसलेशन करते हैं तो ये माइनर ग्रामर पॉइंट्स के साथ साथ एक चीज और आपकी आती है, वो है वोकैबुलरी। वोकैबुलरी बहुत बड़ा पार्ट है, ये इतना बड़ा पार्ट है कि आप लाइफ टाइम भी तैयार करते रहें तो शायद कम पड़ जाता है, क्योंकि आप वोकैब्स ऐसी चीज है ना कि याद कर रहे हैं तो उसमें जो वर्ड्स कम यूजेस के हैं उनको आदमी भूलता जाता है, उसको यूज तो कर नहीं रहा है तो वो माइंड से निकलता जाता है, है ना। लेकिन जब हम प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ वर्ड्स को तैयार करते हैं कि हम ट्रांसलेशन कर रहे हैं, एक तो वो हमने रट लिया भाई, एक तो वो मैं आया मैंने कहा कि भाई चलिए आप लोग रट लीजिए, याद कर लीजिए कि वर्ड है इंसल्ट, इंसल्ट के सिनोनिम्स याद कर लीजिए, इंसल्ट का सिनोनिम हो गया ह्यूमिलिएट, इंसल्ट का सिनोनिम हो गया डिमीन, डिसलाइक, डिसऑनर, बहुत सारे इस तरह से करके मैंने आपको बता दिए। अब बताने के बाद फिर मैंने आपसे कहा अच्छा सुनाइए अब, तो आप सुनाने लगे, आपने सुना दिया, ठीक है याद हो गया, आप भी खुश हो गए भैया हमें तो याद हो गया, बड़े हैं आप। फिर हुआ क्या कि कुछ दिन बीत गए, महीना बीत गया, दो महीना बीत गया, उसके बाद क्या हुआ कि अब हमारे जहन से वो निकल गया, हमारे दिमाग से निकल गया। क्यों निकल गया? इसलिए निकल गया कि हमने एक पर्टिकुलर टाइम के लिए उसको रट लिया, सुना दिया, हमने अपना काम खत्म कर लिया, उसको हमने बंद कर दिया। भाई किताबें भी अगर आप बंद करके काफी दिन रख दीजिए तो उस पर भी धूल जम जाती है ना, उसको साफ करना पड़ता है। वैसे ही हमारा माइंड है, तो वो जो धूल जम जाती है रिविजन ना करने से, ठीक है, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए एक अच्छा तरीका ये है कि आप उसे प्रैक्टिकल अप्रोच में लाइए। मान लीजिए मैंने ट्रांसलेशन आपको सिखाया, मैं पास्ट इंडेफिनिट पढ़ा रहा हूँ, पास्ट इंडेफिनिट का मैं असर्टिव पढ़ा रहा हूँ, उसमें मैंने कह दिया कि उसने उसका अपमान किया, ठीक है, तो मैंने उसका ट्रांसलेशन करवाया, मैंने कहा ही ह्यूमिलिएटेड हिम। मैंने इंसल्टेड वर्ड नहीं यूज किया, मैंने ह्यूमिलिएटेड वर्ड यूज कर लिया। क्यों कर लिया? ताकि आपको ह्यूमिलिएट वर्ड माइंड में आपके सेट हो जाए। इंसल्ट तो आपको पहले से आता है, तो जो चीज आपको पहले से आती है उसका यूज हम कम करके जो चीज आपने कम सीख रखी है उसका यूज ज्यादा करें, तो वो चीजें प्रैक्टिकली आपके माइंड में सेट होंगी, ठीक है। या ऐसे ही मान लीजिए मैंने सिंपल सेंटेंस कराया, मैंने कहा कि वो बहुत बातूनी है, अब वह बहुत बातूनी है तो शी इज वेरी टॉकेटिव आपने कह दिया। अब टॉकेटिव वर्ड आपके माइंड में पहले से सेव है, मैं टॉकेटिव नहीं यूज कराऊंगा, मैं कहूंगा शी इज वेरी लोक्वेशियस। अब मैंने लोक्वेशियस वर्ड यूज करा दिया या मैंने वर्बोस वर्ड यूज करा दिया, ठीक है ना। तो ये इस तरह के वर्ड्स जब आपके, या गैरुलस वर्ड यूज करा दिया, तो जब ये वर्ड्स आप यूज कर रहे हैं जो आपने कम यूज कर रखे हैं वो यहां पर आप यूज कर रहे हैं, तो आपका वोकैब अपने आप प्रैक्टिकली बढ़ता जाएगा। तो एक ये भी आपको फायदा मिलता है जब आप सेंटेंसेस के फॉर्मेशन पढ़ते हैं और उसमें ट्रांसलेशंस पढ़ते हैं, तो आप वोकैब को भी प्रैक्टिकल देखते हैं, प्रैक्टिकल अप्रोच आपका होता है। और बहुत सारे ऐसे भी वर्ड्स आते हैं सेंटेंस के बीच में जो आपने पहले कभी, अ, सुने नहीं रखे होते हैं या उनको आपने कभी अपनी लाइफ में, अ, ट्रांसलेट ही नहीं किया होता है। अ, फॉर एग्जाम्पल मैं सेंटेंस ले रहा हूं और सेंटेंस ट्रांसलेशन के बीच में मैंने कह, कह दिया कि वह लड़खड़ाया। अब बहुत से लोग हैं जिनको लड़खड़ाने की इंग्लिश नहीं पता है ना। ऑब्वियसली जब कोई क्लास चलती है तो हम किसी एक दो पर्टिकुलर स्टूडेंट को तो फोकस करके नहीं चल सकते, हमें तो एक कंप्लीट जेंट्री को फोकस करना है, जो जितने भी लोग हमारे वहाँ हैं, ठीक है, जितने भी लोग पढ़ रहे हैं उन सबको फोकस करके चलना है। तो मान लीजिए कि 10-12 लोग को आता होगा कि क्या हुआ लड़खड़ाने का, क्या उसकी इंग्लिश मीनिंग है, और बाकी जो है जो चार पाँच सौ छः सौ लोग हैं उनको नहीं आता है। तो नहीं आता है अगर उन्हें तो उनको आ जाएगा जब मैं ट्रांसलेशन में बताऊंगा, मैं कहूंगा भाई ही स्टैगर्ड, ही लर्ज्ड, ठीक है, तो याद हो जाएगा कि लड़खड़ाना को इंग्लिश में स्टैगर्ड या लर्ज्ड कहते हैं। तो ये भी एक अच्छा खासा बेनिफिट आपका हो जाता है जब आप सेंटेंसेस पढ़ते हैं। अच्छा, आपको बता दूं कि ओवरऑल अगर हम बात करें तो ग्रामर में खाली इतनी चीज अगर आपने अच्छी कर ली ना, तो इतनी चीज आपकी लगभग 60 टू 70% इंग्लिश को कवर कर लेती है। लेकिन इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं। जब आप सेंटेंसेस की फॉर्मेशन सीख रहे होते हैं तो वहीं पर एक चीज आती है टेंस। मैं इसको अलग से नहीं लिख रहा हूं, देखिए अगर मैं अलग से लिखता जाता तो यहाँ पर नंबर 4 आ जाता, 1 2 3 4, है ना। तो मैं अलग से नहीं लिख रहा हूं, मैं आपके सिलेबस को कंप्रेस करके बता रहा हूं। आपके माइंड में रहे कि आपको इतना कुछ नहीं पढ़ना है, आपको बस इतना ही पढ़ना है, इसी में चीजें आ रही हैं। तो सेंटेंसेस के फॉर्मेशन में ही आपका टेंस भी आता है। कहाँ आता है ये आपको मैं आगे जब सेंटेंसेस बताऊंगा तो बताऊंगा, ठीक है। अभी शॉर्ट में बता दे रहा हूं कि 5 काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस होते हैं, जिनमें से दो ऐसे होते हैं असर्टिव एंड इंट्रोगेटिव। असर्टिव में ही अफर्मेटिव एंड नेगेटिव भी आता है और इंट्रोगेटिव में सिंगल एंड डबल इंट्रोगेटिव आता है, तो डेप्थ में आप पढ़ेंगे। तो ये जो दो काइंड्स हैं आपके असर्टिव एंड इंट्रोगेटिव, इनके फॉर्मेशन के लिए आपको टेंस पढ़ना जरूरी होता है। तो टेंस आप कब पढ़ते हैं? असर्टिव और इंट्रोगेटिव के फॉर्मेशन के लिए। <clears throat> तो देखा जाए तो टेंस को भी पढ़ा जाता है सेंटेंस के फॉर्मेशन के लिए ही, तो इसी टॉपिक के अंदर हमने टेंस को भी मान लिया। जब आप टेंस भी पढ़ेंगे तब भी आप उस समय ट्रांसलेशंस कर ही रहे होंगे और आपकी ये चीजें साथ में चली रही होंगी, आपकी वोकैबुलरी भी चल रही होगी, माइनर ग्रामर पॉइंट्स भी चल रहे होंगे, स्पेलिंग्स भी चल रही होगी, ये सारी चीजें एक साथ चल रही होंगी क्योंकि ये सभी एक दूसरे से रिलेटेड है। ऐसा नहीं है कि ये सेपरेट टॉपिक्स हैं, ये एक दूसरे से रिलेटेड हैं। अगर आप देखिए, जब आप किसी छोटे बच्चे को पढ़ा रहे होंगे तो अगर आप उसे पढ़ा रहे हैं सी ए टी कैट, तो आप देखिए, आप उसे स्पेलिंग भी बता रहे हैं, सी ए टी कैट, फिर आप उसको कैट माने बिल्ली ये भी बता रहे हैं, यानी ट्रांसलेशन भी एक तरह से करवा रहे हैं। फिर आप उसके यूज में भी लाना चाह रहे हैं कि वो उसको यूज करे, कि वो अगर उस इमेज को या उस ऑब्जेक्ट को देखे तो वो बोले कि ये कैट है, है ना। तो या आप कई बार उसको ऐसे भी बोलते हैं दिस इज अ कैट, तो वो भी बोलता है बच्चा दिस इज अ कैट। तो प्रैक्टिकल आप उसको कराते हैं, है ना। तो वैसे ही वो तो बहुत बेसिक चीज हो गई मैं बता रहा हूँ, लेकिन सीखने का तरीका वही है, क्योंकि अब हम लैंग्वेज सीख रहे हैं ना, तो सभी चीजें एक दूसरे से रिलेटेड हैं, तो एक साथ सबको लेकर के चलना होता है। अब इतनी चीज अगर आपने पढ़ ली तो मैं बता रहा हूं कि आपने लगभग लगभग मान के चलिए 70% पार्ट कर लिया, लेकिन इसके बाद भी कुछ चीजें हैं जो आपको पढ़नी होती हैं, ठीक है। वो कुछ चीजें क्या हैं, चलिए मैं बताता हूं। तो अभी मैं बता रहा हूं कि इतनी चीजें तो आपकी हो गई, और इतनी चीजें आपको मैं बता दूं ये बेसिक ग्रामर का पार्ट है। मतलब अगर कोई भी पर्सन इंग्लिश को लिखना या बोलना चाहता है बेसिक लेवल पर, एकदम बिगिनर, एज अ बिगिनर करना चाहता है, तो उसको कम से कम इतनी चीजें तो आनी चाहिए, क्योंकि अगर इतनी चीजें नहीं आएगी तो वो इंग्लिश को स्टार्ट ही नहीं कर सकता, ठीक है ना। फिर इनको सीखने के बाद अब डेप्थ में जाने की बात आती है। तो जब आप सेंटेंस फॉर्मेशन सीख लेते हैं, टेंस सीख लेते हैं, तो फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक जो आ जाता है वो होता है वॉइस, जिसे हम कहते हैं एक्टिव एंड पैसिव वॉइस। तो एक्टिव एंड पैसिव वॉइस आप इसमें पढ़ते हैं, एक अच्छा खासा जो है डीप टॉपिक है पढ़ने के लिए, पर इसको भी मैं बहुत शॉर्ट और इजी करके बताऊंगा। इसके बाद आप सीखते हैं नरेशन, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट जिसे हम कहते हैं, ठीक है ना, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन ये आप सीखते हैं। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन के अलावा आपको जो कवर करना है वो क्या-क्या कवर करना है, चलिए हम देखते जाते हैं। आपको कंडीशनल सेंटेंसेस कवर करना है। कंडीशनल सेंटेंसेस जब आप कवर करेंगे तो मैं दूसरे लफ्ज में ये भी कह सकता हूँ, आपको ये भी समझना होगा कि सिंपल क्या है, कॉम्प्लेक्स क्या है, कंपाउंड क्या है, ये सेंटेंसेस आपको इनका डिफरेंस क्या होता है ये जानना होता है, समझना होता है, ठीक है। थोड़ा बहुत आपको कवर करना होता है ट्रांसफॉर्मेशन। अच्छा, मैं ये सब लिख जरूर रहा हूं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये सारी चीजें एक दूसरे से रिलेटेड हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया। अगर मैं ट्रांसफॉर्मेशन, अगर मैं इनकी बात कर रहा हूं, मान लीजिए सिंपल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की, तो जब आप सेंटेंसेस सीखेंगे, सेंटेंसेस के टाइप सीखेंगे, तो उन्हीं का एक, उन्हीं की एक एडवांस्ड स्टडी होगी कि आप सेंटेंस में ही ये भी जाने कि सिंपल कौन से हैं, कॉम्प्लेक्स कौन से, कंपाउंड कौन से। सेंटेंस को ही आप ट्रांसफॉर्म भी करेंगे कि भाई कोई सेंटेंस असर्टिव है उसको इंट्रोगेटिव में ट्रांसफॉर्म कैसे करा जाता है। तो अगर आपने फॉर्मेशन सीखा हुआ है सेंटेंसेस का तो आप ये सारी चीजें बहुत आसानी से समझ लेंगे। इवन कंडीशनल भी वही है, सेंटेंसेस ही होगा, ठीक है ना। तो अगर आपने सीखा हुआ है तो आप आसानी से समझ लेंगे। सेंटेंसेस के ही अंदर आपको मॉडल ऑक्सिलरीज भी पढ़ना होगा, अलग से मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, पर आप समझ जाइए कि सेंटेंसेस के कंस्ट्रक्शन में ही मॉडल ऑक्सिलरीज भी है, ठीक है। तो इतनी बेसिक चीजें जो आपको सीखना ही सीखना होगा, ठीक। तो इतनी चीजें आपको बेसिकली सीखना होगा। फिर उसके बाद एक पार्ट और आता है जिसे हम कहते हैं कंप्रीहेंशन। अच्छा, इसी में आपको मैं सुपरफ्लुअस एक्सप्रेशंस भी पढ़ाऊंगा, मैंने लिखा नहीं है सुपरफ्लुअस एक्सप्रेशंस। सुपरफ्लुअस एक्सप्रेशंस वो होते हैं जिसमें मान लीजिए कि कई बार हम वर्ड्स को एक्स्ट्रा में यूज कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने कह दिया he did not return back, तो हमें पता होना चाहिए कि रिटर्न के साथ बैक नहीं लगता, रिटर्न का मतलब ही होता है वापस आना। तो ये इन्हें सुपरफ्लुअस एक्सप्रेशंस कहा जाता है। ये मैंने लिखा नहीं है, पर ये भी हम पढ़ेंगे जब हम फॉर्मेशन सीखेंगे, इनको एक अलग से पॉइंट ले लेंगे। कंप्रीहेंशन आपका आता है, कंप्रीहेंशन में आपको अनसीन पैसेज दिया जाएगा, अनसीन पैसेजेस से आपको क्वेश्चन करने होंगे, उनके आंसर करने होंगे। ये पार्ट ज्यादातर लोग जानते हैं। इन सभी पार्ट्स को मैं एकदम पॉइंट टू पॉइंट एकदम डीप में बताऊंगा। अभी सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूं क्या-क्या पढ़ना है। फिर एक पार्ट आपको और पढ़ना होता है जिसे हम कहते हैं पंक्चुएशन, ठीक है। पंक्चुएशन को मैं लास्ट में लिख रहा हूं, उसका रीजन ये है कि जब आप ये सारी चीजें प्रैक्टिस कर चुके होंगे तो आधी से ज्यादा पंक्चुएशन आप सीख चुके होंगे बिना पढ़ाए ही, बिना पढ़ाए ही आप सीख चुके होंगे आधी से ज्यादा पंक्चुएशन। बाद में बस उन पॉइंट्स को मुझे हाईलाइट करके आपको बताना होगा जो आपने पढ़ तो रखे हैं पर अलग से पूछने पर शायद आप घबरा जाएं, तो उनको मैं हाईलाइट कर दूंगा तो आपके माइंड में वो सेव हो जाएंगे, ठीक है। तो इतनी चीजें अगर आपने कवर कर ली तो आप TET के एग्जाम में फेल नहीं होने वाले, और फेल तो छोड़िए, आप TET के एग्जाम में बढ़िया स्कोर करने वाले हैं, अच्छा स्कोर करने वाले हैं, ठीक है। तो ये तो आपको मैंने शॉर्ट में कंप्रेस करके सिलेबस बताया। अब मैं आपको एक थोड़ा सा स्टडी प्लान बता देता हूं, स्ट्रैटेजी क्या बनाना होगा। देखिए बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं आपको कवर करने हैं, मैं सारे सब्जेक्ट्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, मैं सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज की बात कर रहा हूं। इंग्लिश लैंग्वेज को अगर आप कवर करना चाहते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज में आप चाहते हैं कि अच्छे से अच्छा स्कोर करें, तो सबसे पहला काम जो आज से आपको शुरू करना है वो ये करना है कि आप क्लास फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, ठीक है, इन क्लासेस की बुक्स ले लीजिए इंग्लिश की, ठीक है, किसी भी बोर्ड की। मैं बोर्ड को भी आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, आप किसी भी क्लास की बुक ले लीजिए, ठीक है। और ये जो बुक्स आपने लिया इंग्लिश लिटरेचर की लिया ऑब्वियसली, इसमें आज से आपको क्या काम शुरू करना है, इन बुक से आपको एक काम ये शुरू करना है, आपने कोई भी एक स्टोरी खोला, कोई भी एक चीज खोला, ठीक है, एक आर्टिकल, एक ऐसे जो भी उसमें लिखा है, उसको आपने सबसे पहले तो रीड किया। क्या किया? रीड। तो एक तो हैबिट डालनी है आपको रीडिंग की। <clears throat> कम से कम आपको एवरी डे मिनिमम, एकदम कम करना है तो कम से कम 10 मिनट की रीडिंग करना है रोज। और ये रीडिंग कैसी होनी चाहिए? ये रीडिंग ऐसी नहीं होनी चाहिए कि आपने बस ऐसे भगा के उसको पढ़ लिया, नहीं, रीडिंग ऐसी होनी चाहिए कि आप उसको थोड़ा सा लाउड पढ़ें, आपके कान में जानी चाहिए आवाज़, इतना लाउड नहीं कि दूसरे लोग डिस्टर्ब्ड हो, इतना लाउड होना चाहिए कि आपके खुद के कानों में वो आवाज़ जाए, पहली बात। दूसरी बात कि जो आप टेक्स्ट रीड कर रहे हैं उसको आप इतने ठहराव से रीड करें कि हर एक वर्ड को समझने का प्रयास करते चलें, समझने की कोशिश करते चलें। और जब आप समझने की कोशिश करते चलेंगे तो ऑब्वियसली कुछ लोग तो समझ जाएंगे जिन्होंने थोड़ा अच्छे से मतलब, अ, पढ़ रखा है, इंग्लिश मीडियम से पढ़ रखा है या इंग्लिश पर थोड़ा काम कर रखा है, तो वो समझ जाएंगे। लेकिन जो काफ़ी, अ, वीक है इंग्लिश को लेकर के, जिन्होंने इंग्लिश पर काम कम कर रखा है, उनको ऑब्वियसली प्रॉब्लम आएगी ही आएगी कि उनका समझना इतना आसान नहीं होगा। तो वो क्या करेंगे, वो जहां पर जिस वर्ड को नहीं समझेंगे उस वर्ड को हाईलाइट करेंगे, ठीक है। वर्ड को आप हाईलाइट करते चाहिए चलिए, और जो वर्ड हाईलाइट कर रहे हैं उसको फिर डिक्शनरी में आप देखिए। डिक्शनरी आजकल तो डिक्शनरी बहुत आसान हो गई है, मोबाइल फ़ोन में मिल जाती है, इंस्टॉल आप प्ले स्टोर से कर लेते हैं ना। तो डिक्शनरी में आप फ़ौरन उस वर्ड को खोजिए, ढूंढिए और ढूंढ करके फिर वहीं पर पेंसिल से लिख लीजिए उस वर्ड को। और लिख करके ऐसे मान लीजिए एक पैसेज आप पढ़ रहे हैं, एक पैसेज में ऐसे आपको 10 वर्ड्स मिले, पहली बार में आपने जब रीड किया 10 ऐसे वर्ड्स मिले जिनकी आपको मीनिंग नहीं पता थी, आपने उन दसों की मीनिंग लिख लिया। लिखने के बाद उसको फिर से रीड करिए, री रीड। अब फिर से जब रीड करेंगे तो आप ये पाएंगे कि अब आपको वो पैसेज समझ में आ रहा है पहले से ज्यादा। हो सकता है पूरा फिर भी ना समझ में आए, कोई अगर बहुत वीक है जिसने बहुत कम काम कर रखा है इंग्लिश में, ये आपको बताने की जरूरत नहीं है। देखिए मरीज जो होता है ना, मरीज का मतलब मैं खाली बीमारी से नहीं ले रहा हूं, मैं हर एक चीज से ले रहा हूं, किसी भी चीज में अगर आप वीक है तो मरीज को ये नहीं चाहिए कि वो हर किसी को अपनी कमजोरी बताए, अपनी बीमारी बताए या एकदम उसको छुपा के उस पर पर्दा डाले। नहीं, उसको ये चाहिए कि अगर कोई बीमारी है, कोई परेशानी है तो इसका इलाज करे, और इलाज जो बता सकता है डॉक्टर और वो खुद, मरीज खुद, उन दोनों के बीच में रहना चाहिए। ठीक है, जब इलाज हो जाएगा चीजें अच्छी हो जाएँगी, राइट। तो ये भी ऐसे ही कुछ है। अगर आप वीक हैं इंग्लिश में तो ये कोई बुरी बात नहीं है। बुरी बात तब होगी जब आप हमेशा वीक रहना चाहें। बुरी बात तब होगी जब आप उसको इंप्रूव ही ना करना चाहें। बुरी बात तब होगी जब आप इतना डरें कि आप किसी कदम को उठाएँ ही ना और फिर भी, अ, कंप्लेन करते रह, अरे मुझे इंग्लिश नहीं आती, अरे मुझे नहीं आती, तब बुरी बात होगी। तो अच्छा क्या होगा कि हम कोशिश करें और फिर देखें कि उसका रिजल्ट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। ऑब्वियसली रिजल्ट मिलना ही मिलना है, ठीक है। तो ये रीडिंग आपने किया, वर्ड्स को हाईलाइट किया, डिक्शनरी में फाइंड आउट किया, फिर उसको री रीड किया, तो आपको चीजें समझ में आएँगी। अब इतना काम आपने जब कर लिया तो उसके बाद आपको क्या काम करना है, उसके बाद आपके घर में, आपके रूम पे, आपके साथ जो भी हो उससे बोल दो भाई इतना सा मुझे डिक्टेशन बोल दो। अब ये डिक्टेशन क्यों बुलवा रहे हैं आप? डिक्टेशन इसलिए आप बुलवा रहे हैं, दो रीजंस हैं उसके। पहला रीजन तो ये है स्पेलिंग आपको स्ट्रॉन्ग करनी है। स्पेलिंग ऐसी चीज नहीं है कि मैं यहाँ पर दो दिन पढ़ा दूँगा आपको आ जाएगा। स्पेलिंग ऐसी चीज है जिसको आप जितना लिखते रहोगे, जितना डिक्टेशन आपके पास होता रहेगा, आपकी उतनी स्ट्रांग होती जाएगी। ये प्रैक्टिकल अप्रोच है, है ना। तो आप डिक्टेशन बुलवा लो, या शुरू में आप अगर मान लीजिए डिक्टेशन कोई नहीं बोल रहा है तो जो आपने रीड किया है उसी को आप राइट करो, उसी को राइट करो। राइट करने का तरीका ये नहीं होगा कि आप एक एक वर्ड को देख देख के करते जाओ। अगर बिल्कुल वीक है तो फिर देख देख के शुरू में कर सकते हैं, पर अगर आ गया है तो ऐसे कर लिए कि एक लाइन पढ़ लीजिए, पढ़ने के बाद फिर उसको माइंड में रख करके अपने लिखिए। ये नहीं कि एक एक लेटर देखिए कि वहां अब नेक्स्ट लेटर क्या है, नेक्स्ट लेटर क्या है, ऐसे नहीं। तो ये काम अगर आपने शुरू कर दिया तो बिलीव मी आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहीं पर सॉल्व हो जाने वाली है। तो रीडिंग और राइटिंग का काम आपको करना है, अभी से अपनी हैबिट में डाल लेना है, ये पहली तैयारी है, ठीक। दूसरी तैयारी जो आप अभी से कर सकते हैं इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर के, रीडिंग राइटिंग के अलावा, वो ये कर सकते हैं, कुछ वीडियोस आपको इसी चैनल पर मेरे मिल जाएँगे, ठीक है। और जो वीडियोस मैं रेगुलर दे रहा हूं वो वीडियोस आप देखिए, ठीक है, वॉच करिए। और उन वीडियोस को वॉच जब आप करें तो अगर कोई टॉपिक कवर हो रहा है तो उस टॉपिक को आप अगर एक बार में नहीं समझ पा रहे हैं तो रिवाइज करिए, दोबारा देखिए। और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि किसी और से कंपेयर करना चाहें तो कंपेयर करके भी देख लीजिए, क्योंकि होता क्या है कि बहुत से लोगों को लगता है कि पता नहीं कैसा पढ़ा रहे, सही पढ़ा रहे, नहीं पढ़ा रहे, तो वहां पर अगर कंपैरिजन भी वो करना चाहें तो we are okay with that.
ठीक है ना। आप कंपेयर करके देख लीजिए, आपको जहां चीज़ें ज़्यादा समझ में आ रही हैं, ज़्यादा सूटेबल लग रही हैं, आप वहां से सीखने की कोशिश करिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपका सीखना और आपका एग्जाम में बेहतरीन प्रदर्शन करना, ठीक है ना। तो ये एक काम आप कर सकते हैं कि वीडियोस को हमारे कॉन्स्टेंटली देख सकते हैं। इसके आगे जो भी प्रोसीजर होगा, ये सारी चीज़ें आपसे इंस्टीट्यूट बताए गई, शेयर करे गए, वीडियोस आपके पास आती रहेंगी, ठीक है। तो इतना तो सिलेबस मैंने शॉर्ट में डिस्कस कर दिया। अब नेक्स्ट क्लास जो भी मैं लूंगा, नेक्स्ट लेक्चर मेरा किसी ना किसी टॉपिक को लेकर के होगा, यानी मैं सीधा पढ़ाना शुरू करूंगा, ठीक है, क्योंकि इधर उधर की बात से टाइम वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं, सीधा हम लोग पढ़ाई पर आ जाएंगे। और ये बताना बहुत जरूरी था ताकि माइंड सेट हो जाए, ठीक है। तो चलता हूं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।